हेलो दोस्तों, मैं prashant और आज के इस वीडियो में हम Nifty, bank Nifty और finnifty का वीकली एनालिसिस करेंगे, जिसके बेसिस पे हमें ये आइडिया मिल जाएगा कि नेक्स्ट वीक मार्केट का मूव कैसा रहेगा और उस मूव के अकॉर्डिंग हमें अपना ट्रेडिंग सेटअप और ट्रेडिंग स्ट्रेटजी क्या तैयार करना है। तो सबसे पहले अगर हम Nifty के वीकली चार्ट पे फोकस करें तो लास्ट फोर वीक से मार्केट में एक higher high and higher low pattern का फॉर्मेशन कर रहा है, जो कि दिखा रहा है कि अपसाइड मूव कंटिन्यू है और आगे भी कंटिन्यू रहेगा। पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट कि अपसाइड मूव क्यों कंटिन्यू रहेगा। अगर आप इस वीक के कैंडल को देखें तो इसका क्लोज और हाई ऑलमोस्ट एक बराबर है, और जब भी किसी कैंडल का, स्पेशली वीकली कैंडल का क्लोज और हाई एक बराबर हो, ये डिनोट करता है कि अपसाइड मूव नेक्स्ट वीक भी कंटिन्यू रहेगा। तीसरा पॉइंट जो कि आपका थोड़ा सा न्यूज बेस्ड है और इवेंट बेस्ड है। सबसे पहला क्या है कि रिलायंस ने अपना बोनस शेयर का अनाउंसमेंट किया है वन इज टू वन में, और ये आएगा आपका फिफ्थ ऑफ SEPTEMBER को। तो उससे पहले काफ़ी सारे लोग रिलायंस के शेयर्स को बाई करने के बारे में सोचेंगे, और रिलायंस का शेयर बाय होता है तो ये मार्केट को कहीं ना कहीं सपोर्ट प्रोवाइड करने का काम करेगा या फिर काफ़ी हद तक ऊपर साइड की तरफ भी ले जा सकता है। इसके साथ साथ दो और स्टॉक्स हैं जिसमें नाम आता है आपका बजाज ट्विंस का, यानी बजाज फाइनेंस और फिनसर्व, क्योंकि बजाज हाउसिंग फाइनेंस का आईपीओ आने जा रहा है, इस कारण से लास्ट वीक भी ये दोनों स्टॉक्स अपसाइड मूव दिखाया था और अगले हफ्ते भी इन दोनों स्टॉक्स का अपसाइड मूव कंटिन्यू रह सकता है, जिससे Nifty को सपोर्ट मिल सकता है। तो ये सारे रीजन है जिसके कारण से Nifty का अपसाइड मूव कंटिन्यू रहेगा। लेकिन यहाँ पे कुछ क्वेश्चन मार्क भी है, कुछ कंसर्न भी है, जो कि हम डेटा के जरिए समझने की कोशिश करते हैं। अगर हम विक्स के ऊपर फोकस करें तो विक्स आपका 13.5 के आसपास बना हुआ, ज़्यादा कोई चेंजेस नहीं है, तो विक्स अभी कोई कंसर्न नहीं दे रहा। एफआई की तरफ से 9,200 करोड़ का बाइंग आया, यानी एफआई पूरे बाइंग के मोड में आ गए। डीआई की तरफ से बाइंग का नंबर कम है क्योंकि फ्राइडे को सेलिंग भी किया गया और डीआई अपना पैसा बचा के रख रहे हैं ताकि जब मार्केट नीचे गिरेगा तो डीआई सपोर्ट प्रोवाइड करेंगे, डीआई बाइंग करेंगे। यही फंडा चलते आ रहा है। उसके बाद सबसे कंसर्न वाला क्या बात है, F I I index long positions, ये आपका पहुंच गया 72% करीब, जो कि हाई नहीं बहुत ही ज्यादा हाई है। अब इसके बाद क्या हो सकता है, एफआईआई की तरफ से प्रॉफिट बुकिंग आने के चांसेस बहुत ज्यादा है, और प्रॉफिट बुकिंग आया तो Nifty का ऊपर टिक पाना मुश्किल होगा। इस पॉइंट को ध्यान में रखना है, जब हम चार्ट पे चलेंगे तो इस पॉइंट को कंसीडर करते हुए स्ट्रेटजी बनाएंगे। दूसरा, Nifty आपका तीन सौ उनतीस पॉइंट का जबरदस्त अपसाइड मूव दिखाया, bank Nifty सबसे कम सिर्फ 250 पॉइंट का ही अपसाइड मूव दिखाया, और finnifty 313 पॉइंट का अपसाइड मूव दिखाया। यानी यहाँ पे एक और चीज समझना है कि Nifty अपने ऑल टाइम हाई लेवल करीब ऑल टाइम हाई लेवल बना ही रहा लास्ट तीन ट्रेडिंग सेशन से, finnifty भी अपने ऑल टाइम हाई लेवल के नजदीक पहुंच गया, बस bank Nifty अभी वहां से बहुत दूर है। तो Nifty का अपसाइड मूव कंटिन्यू रहेगा, लेकिन उसको bank Nifty की तरफ से सपोर्ट चाहिए। अगर bank Nifty ब्रेकआउट नहीं दिया जो कि ब्रेकआउट के कगार पे ही है, तो फिर Nifty का ऊपर टिक पाना मुश्किल है, क्योंकि Nifty ऐसे फेज में आ गया है जहां पे bank Nifty का सपोर्ट चाहिए ही चाहिए। तो नेक्स्ट वीक अगर आप bank Nifty में नहीं भी ट्रेड करते हैं फिर भी आपको bank Nifty को एनालाइज करना होगा, वो भी क्लोजली। और अगर bank Nifty सपोर्ट नहीं करेगा तो Nifty का डाउनसाइड मूव शुरू हो सकता है, प्रॉफिट बुकिंग आ सकता है। तो चलिए सीधे हम चार्ट पे चलते हैं और देखते हैं कि हमें नेक्स्ट वीक क्या स्ट्रेटजी तैयार करना है। उससे पहले हम यूएस डाउ जोन्स को भी देखना चाहेंगे, क्यों देख रहे हैं ये समझने की कोशिश कीजिएगा। यहाँ भी लास्ट फोर वीक से क्या हो रहा है, higher high and higher low pattern का फॉर्मेशन हो रहा है। देख सकते हैं यहाँ पे भी हमने इसके वीकली चार्ट को ओपन किया है और ये भी काफी हद तक हमारे इंडियन मार्केट को सपोर्ट प्रोवाइड करने का काम कर रहा है। और यहाँ पे आपका 15 से 20 SEPTEMBER के करीब जो फेड का रेट कट है वो भी अनाउंसमेंट हो जाएगा, लेकिन नेक्स्ट वीक ये नहीं आने जा रहा है। तो अगले हफ्ते ग्लोबल मार्केट को भी ट्रैक करना होगा। और इसको भी अगर आप देखें वीकली बेसिस पे तो यहाँ भी क्लोज इक्वल टू हाई है, मतलब ये भी काफी हद तक इंडिकेट कर रहा है कि अपसाइड मूव कंटिन्यू रहेगा और ग्लोबल मार्केट में भी अपसाइड मूव कंटिन्यू रहेगा तो इंडियन मार्केट के गिरने के चांसेस कम है। तो ग्लोबल मार्केट को भी आपको क्लोजली ट्रैक करना होगा, क्योंकि नेक्स्ट वीक ग्लोबल सेंटिमेंट पे ही मार्केट ज्यादा रिएक्ट करेगा। हम वापस से Nifty के वीकली चार्ट पे आ गए। अब यहाँ पे दो कंसर्न वाली बात है। सबसे पहला कंसर्न हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, F I I index long positions ये आपका बहत्तर परसेंट पे आ गया है। एफ I I का स्कोप है कि और ऊपर साइड की तरफ जा सकता है, लेकिन इसको हमें क्लोजली मॉनिटर करना होगा क्योंकि एफ I I की तरफ से प्रॉफिट बुकिंग आएगा तो पंद्रह पच्चीस दो सौ के ऊपर टिकना मुश्किल है। आइदर ये आपका पच्चीस हजार करीब आएगा या फिर और इसके नीचे साइड की तरफ भी आ सकता है। दूसरा कंसर्न वाला पॉइंट जो कि हमने डेली वीडियो में भी डिस्कस किया था वो है आपका पीसीआर, जो कि 1.27 के करीब पहुंच गया। पीसीआर में अभी स्कोप है, अगर ये आपका 1.35 के ऊपर किसी भी दिन चला जाता है तो बाइंग आपको पॉज कर देना है और जो भी आपका बाई साइड वाला ट्रेड है वहां से प्रॉफिट बुकिंग स्टार्ट कर देना है। और थोड़ा सा भी डिप लेता है, पीसीआर थोड़ा सा भी इंप्रूव होता है तो दोबारा से आप बाई साइड वाला ट्रेड ले सकते हैं। तो नेक्स्ट वीक थोड़ा सा स्ट्रेटेजिकली आपको अपना ट्रेडिंग सेटअप तैयार करना होगा, नहीं तो आप ट्रैप में फंस सकते हैं और इस दो डेटा को इग्नोर नहीं कर सकते हैं। अब अगर हम कैंडलस्टिक के बेसिस पे देखें तो मार्केट में प्योर शॉर्ट अपसाइड मूव है, लेकिन ये अपसाइड मूव आपका 25,400 से 500 के लेवल तक कंटिन्यू रह सकता है। इसके बाद एक प्रॉफिट बुकिंग आने के चांसेस हैं। तो जब तक प्रॉफिट बुकिंग नहीं आता है तब तक हमें क्या करना है, बाई करना है। और सेफ जाना चाहते हैं तो बाई इन डिप्स, यानी मार्केट किसी भी सपोर्ट करीब आता है उस डिप में आप खरीदारी कर सकते हैं। सो एक चीज ध्यान रखना है कि जब तक Nifty 25,000 के लेवल को होल्ड किए हुए तब तक जो भी डिप मिलता है उस डिप में खरीदारी करने वाला काम करना है। क्रूशियल सपोर्ट रेजिस्टेंस के ऊपर अगर हम फोकस करें तो वीकली बेसिस पे एक ही रेजिस्टेंस निकल के आ रहा है, वो है 25,400 एंड 25,500 का। सपोर्ट के ऊपर अगर हम बात करें तो सीधे पहला बन रहा है 25,000 और इसके बाद आ रहा है 24,800। ये तो हो गया आपका Nifty का। चलते हैं bank Nifty. Bank Nifty के ऊपर अगर हम फोकस करें तो यहाँ भी देख सकते हैं एक क्रूशियल रेसिस्टेंस लेवल है, वो है आपका 51,500 का। अगर नेक्स्ट वीक इसको ब्रेक कर दिया तो bank Nifty तो ऊपर जाएगा ही जाएगा, काफी हद तक Nifty को भी सपोर्ट मिलेगा यहाँ पे। तो नेक्स्ट वीक क्या करना होगा, bank Nifty को ब्रेकआउट दिखाना होगा, तभी Nifty ऊपर टिक पाएगा, अदरवाइज bank Nifty तो नीचे आएगा ही आएगा, साथ में ये Nifty को भी नीचे साइड की तरफ ले आ सकता है। तो नेक्स्ट वीक हमें एनी how 51,500 के ऊपर क्लोजिंग चाहिए और इसके ऊपर क्लोजिंग मिल गया तो फिर ये 52,000 और यहाँ से और ऊपर साइड की तरफ निकल सकता है। तो वीकली बेसिस पे पहला रेसिस्टेंस आपका 51,500 का है और दूसरा सीधे आपका 52,000 करीब है। अगर हम सपोर्ट की बात करें तो पहला सपोर्ट निकल के आ रहा है आपका 51,000 के लेवल पे और दूसरे सपोर्ट के ऊपर अगर हम फोकस करें तो सीधे यहाँ से 500 पॉइंट नीचे 50,500। और यहाँ पे ध्यान रखना, अगर एक सपोर्ट टूटता है तो मार्केट अगले सपोर्ट करीब आएगा और एक रेसिस्टेंस टूटता है तो मार्केट अगले रेसिस्टेंस तक पहुंचने की कोशिश करेगा। और इसके बेसिस पे भी आप वीकली स्ट्रेटजी बना सकते हैं, नहीं बना पा रहे तो डेली हम वीडियो बनाते ही हैं, वहां से आपको आइडिया मिल जाएगा। तो चलिए टाइम आ गया finnifty के ऊपर बात करने। अगर हम finnifty के ऊपर फोकस करें तो finnifty में भी भरपूर तेजी है और ये अपने सपोर्ट को काफी बखूबी होल्ड कर रहा है और सपोर्ट को होल्ड कर रहा है, ये क्या दिखा रहा है, ये ओवरऑल बायर्स के स्ट्रेंथ को दिखा रहा है। अब यहां भी एक काम करना है कि जो भी डिप मिलता है उस डिप में आपको खरीदारी वाला काम करना है। क्लियर है, समझ में आ गया। अब यहां पे देखिए पहला रेसिस्टेंस क्या है, पहला रेसिस्टेंस जो इस कैंडल का हाईएस्ट पॉइंट है यही है, दैट मींस टू 23,665 के करीब पहला रेसिस्टेंस है और इसके ऊपर हमें डेली चार्ट पे क्लोजिंग चाहिए। डेली चार्ट पे अगर इसके ऊपर क्लोजिंग मिल गया तो मार्केट सीधे 24,000 के करीब पहुंच जाएगा और 24,000 करीब पहुंचेगा तो हम ऑल टाइम हाई लेवल के बारे में बात कर सकते हैं। और ऑल टाइम हाई लेवल क्या है ये यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ, 24,046 करीब, यानी 24,050 के करीब है ऑल टाइम हाई लेवल और यहाँ तक पहुंच सकता है। बस इसको एक हर्डल छोटा सा 23,665 का ब्रेक करना होगा, जो कि चांसेस है ब्रेक कर सकता है। तो वीकली बेसिस पे पहला रेसिस्टेंस होगा 23,800 करीब और दूसरा होगा सीधे 24,000 करीब। सपोर्ट के ऊपर बात करें तो पहला सपोर्ट है 23,500 और दूसरा सपोर्ट है 23,200 एंड तीसरा सपोर्ट है 23,000। तो इसी सपोर्ट के बेसिस पे आप अपने लिए स्ट्रेटजी तैयार कर सकते हैं। सो दैट्स ऑल, आपको क्लैरिटी के साथ समझ में आ गया होगा कि नेक्स्ट वीक क्या स्ट्रेटजी तैयार करना है। सो दैट्स ऑल, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।